हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल क्नॉलेश डिफेंस वे मित्रो हम इस वीडियो में एरफोस ग्रूप वाई के इंग्लिश ग्रैमर और इंग्लिश के सिलेबस की बात करेंगे तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक किजी और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजी तो मित्रो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारा पहला को क्वेशन है कंप्रिहेंशन तो चलिए इस क्वेशन को पूरी तरह से पढ़ते हैं और शोट प्रेसेज फॉलोव बाई फॉर क्वेशन टू टेस्ट कंप्रिहेंशन एडले के हमको कोई प्रेसेज पढ़के उसके प्रेशनों का जवाब देना है और उसके बाद सभी क्वेशन का एक और दुजरा एम उस तरह हमको क्वेशन के जवाब देने हैं तो पहला आता है क्वेशन पहला क्वेशन टू वाला आता है उसके बाद टू ड्रो वाला आता है और उसके बाद टू जड़्च वाला आता है तो हमको इस तोरह सभी question के जवाब देने हैं और हमें इसमें कोई places पढ़के उसका जवाब देना है और उसके बाद दूसरा point आता है grammar grammar का point हुबर सेरल है हम उसमें पढ़के या कोई भी books के subject देखके हम उसका जवाब दे सकते हैं तो चलिए हम grammar part 1 के चार topic के बारे में बात करते हैं तो पहला topic आता है subject verb जिसमें हमको सभी verb के जवाब देने होते हैं और उसके mark भी हमको लेने होते हैं उसके बाद आता है forms of words and error in the used words it is एटले के हमको किसी शिव्द के उप्यक के दौरा हमको किसी खाले जग्या को पूर्ण करना होता है खाले जग्या को हमको फूर्ण करना होता है उसके बाद 3-3 आता है sequence of the tense and error in the use of tenses एट्रे काल परिवरतन के जी काल परिवरतन द्वारा हमें खाले जग्या पूर्ण न करना हैं दूसरे काल अत्वा चाध्य वर्तमनकाल वहिशेका पुन वर्तमनकाल उप्यक के द्वारा हम इसका जवाब दे सकते हैं इस प्वेशन का जवाब हम वर्तमनकाल के उप्यक द्वारा कर सकते हैं त्यार बात छोथा आता है Transformation of Sentence compound complex simple negative affirmative comparative comparative degree positive degree and superlative degree हमें transaction करना होता है इन सभी option में से किसी option को हमें कहा जाता है और उसमें से हमको transaction अत्वा transformation करने को बोलते हैं जिसे हमें transfer करना है वो भी English में ही transfer करना है ता हमेत्र यह था हमारा कि है एहां फॉर्स एयर फॉर्स ग्रुप वै का इंग्लिश ग्रामर का सिलेबर स on grammar है तो हम अभी इस वीडियो को यहां पर पूर्ण मुझाधा करते आपको वीडियो पसंद आया हो तो विडियो को लाक कीजिए आपके मित्रों के साथ Elo che уже a Doctor तो चैनल को सब्दिस्क्राइब और हमारे चैनल को आगे बढये तब फ्रेंट्स अब हम आपको यह पुल्विजेंगे मैं यह पार्ट वन ग्रामर वन का सिलेब बश्ट का है अब अगला वीडियो महें हम आपको ग्रामर करेंगे तो आपका वीडियो यहां तक रखते हैं आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए